नमस्कार दोस्तों डीफाइव चैनल हिंदी देख रहे सवी दर्शकों का मैं ध्रमेंदर संदू स्वाक्त करता हूँ विशम में सनातन धर्म को सबसे पुरातन माना गया है सनातन धर्म से संबंदित वेद पुरान उपुरान शिरी रामायन शिरीमद भगवत कीता को मानुस सभिता की अधार शिला कहा गया है इन सभी पावन गरंथों में संस्कृत भाशा में भरमांड के समुचे ग्यान के इलावा नैतिकता विचार भुगोल खगोल राजनिती संस्कृती समाजी के परंप्राओं विज्ञान के बारे में विस्तार से जानकारी संग रहीत है जर्मनी में भगवान नर्सिंग की 32,000 साल पुरानी प्रतिमा का मिलना सनातन धर्म के पुरातन होने की परमानिक्ता की पुष्टी करता है आईए आपको बताते हैं कि जर्मनी में भगवान विश्णू जी के अवतार भगवान नर्सिंग की विशाल प्रतिमा से जुड़े रोचिक तत्यों के बारे में क्या जर्मनी तक फैली थी सनातन धर्म की जड़ें जर्मनी में 89 साल पहले वर्ष 1049 में एक गुफा में नर्सिंग भगवान की 32,000 साल पुरानी मूर्ति को धून निकाला गया दूसरे विश्वयुद के 34 प्रतिमा के बारे में लोगों को सही जानकारी नहीं मिल सकी इस गुफा में से कई जीवों के अशेष और लोगों के कंकाल भी मिले थे मूर्ति गुफा के मुख से 20 मीटर अंदर और जमीन से करीब 1.2 मीटर गहराई तक मिली थी वर्ष 1998 में पुरातरतो विभाग से संबंदित विज्ञानिकों ने इस खंडित मूर्ति के टुकडों को एक एक करके जोड़ा तो यह प्रतिमा भगवान विश्व के अवतार भगवान नर्सिंग के रूप में सामने आई जिस गुफा में यह प्रतिमा मिली वहाँ पर दिन और रातरी का मिलन होता है इस 20 मीटर लंबी गुफा में रोशनी की आखरी करन भी पड़ती है हमारे पुराणों में वर्नीत है कि हिरने कशव को मारने के लिए जब भगवान नर्सिंग ने वक्त चुना था वो समय रात और दिन का मिलन हो रहा था इस मूर्ति के मिलने के बाद इतिहास कारिया सोचने पर मजबूर हो चुके कि आखिर सनातन हिंदू धर्म कितना पुराना है भगवान नर्सिंग की प्राचीन मूर्ति का एशिया मेना मिलकर योरूप में जर्मनी के गुफा में पाया जाना हैरानी जनक है भगवान नर्सिंग ने की थी अपने भत्त की रक्षा पौरानी कथा के नुसार भगवान विश्णू ने अपने भत्त की रक्षा के लिए भगवान नर्सिंग का अवतार लिया था नर्सिंग का असल में अर्थ आधा शेर और आधा मनुश्य है वेदों और शास्त्रों में भगवान नर्सिंग से जुड़ी कथा वरनित है देश दुनिया में ऐसी कई प्रतिमाएं हैं जो अपने आप में कई रहसे शिपाय हुए हैं जर्मनी से मिली प्राचिन भगवान नर्सिंग की प्रतिमा के अलावा उत्तर प्रदेश के ललितपूर जिले के गाव दोधई में भी भगवान नर्सिंग की एक 35 फीट उंची प्रतिमा वेधमार है इस प्रतीमा को चटान को काट कर बनाया गया है। सदी में आदगुरु शंकराचारे ने सिष्टी की रचना और देव उत्पती के बारे में लोगों को जानकारी दी थी शायद उप्त प्रतिमा उन्होंने ही स्थापित की होगी प्रतिमा में आ रहे आविश्वसनिय बदलाव के दार खंड के सनत कुमार सहिता अंसार जब हगवान नर्सिंग की मूर्ती से उनका हाथ तूटकर गिर जाएगा उस दिन विश्वनु प्रयाक के समीक पटमिला नामक स्थान पर जैवा विजे नाम के पहाड आपस में मिल जाएंगे इसके बाद बदरीनात के दर्शन नहीं हो पाएंगे अब इस मूर्ती में कई आश्चरह चकित करने वाले बदलाब देखने को मिल रहे हैं इस प्रतिमा की दाहिनी बाजू पतली है जो धीरे धीरे पहले से अधिक पतली होती जा रही है तो दोस्तो ये थी जर्मनी में मिली 32,000 साल पुरानी भवान की प्रतिमा से जुड़ी जानकारी ऐसी जानकारी लेकर फिर हाजिर होंगे जुड़े रहे है डी फाइव चैनल हिंदी के साथ